इस वीडियो में हम simple interest को समझने की कोसिस करेंगे जिसको हम हिंदी में साधरन ब्याज कहते हैं साधरन ब्याज comparatively आसान होता है और जो चक्रवधी ब्याज होता है compound interest होता है वो थोड़ाफा tricky होता है लेकिन simple interest से भी अच्छे सवाल आ जाते हैं तो इसको हमको समझने की कोसिस करना है सबसे पहले कुछ important formula समझ लेते हैं और उनकी symbol क्या होते हैं और आगे हम इनको कैसे उपयोग करेंगे वो मैं आपको पता देता हूँ तो English में हम इसको simple interest कहेंगे और इसको SI के से हम represent करेंगे इसका सामानता जो formula होता है वो PRT divided by 100 आपने सुना हुआ इसमें P होता है principle, R होता है rate, T होता है time अगर हम हिंदी में बात करें तो SI को हम बोलेंगे साधरन ब्याज और P को यहां represent करते हैं principle से मतलब इसको हम बोलते है मूलधन, दर को हम बोलते है rate और time को हम बोलते हैं तो PRT divided by 100 यह हिंदी और English को आप समझे लिए न यह वाला formula हम होता है अब generally देखो क्या होता है, suppose मैंने 5000 रुपे का loan लिया, तो जो amount invest किया जाता है यह पैरम में लिया जाता है, उसको कहते हैं मूलधन, क्या कहते हैं उसको मूलधन तो मैंने पांच हजार रुपे का लोन लिया कितनी साल के लिए पांच साल के लिए कितने साल के लिए पांच साल के लिए अब बोलो कि तो कितना ब्यासदर क्या रही तो मैं बोलू कि 10% ब्यासदर पर मैंने बैंक से लोन लिया पांच साल के लिए और सपोज एक्जामपल के लिए मान लो कि मुझे कितना देना पड़ा बाद में जो है मुझे साड़े साथ हजार रुपे बापस देने पड़े कितने देने पड़े साड़े फाथ हजार रुपे बापस देने पड़े तो ये है मेरा मूलधन और ये क्या है मिस्टरधन अब ये जो मिस्टरधन है जिसको अमाउंट कहते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें जुड़ी हुई है इसमें जुड़ा हुआ है वो मूलधन जो मैंने ब्याज को लिया जो मैंने ब्या लिया था और ब्याज जो मैंने चुका पाँच साल में तो जो मिश्रधन है जिसको हम अमाउंट कहते हैं इसमें दो चीज़ें शामिल होती है कभी मिश्रधन दिया हुआ है या अमाउंट दिया हुआ है आपको तो इसमें दो चीज़ें सामिल होती है पहला होता है मुल्धन मतलब प्रिंसिपल भी उसमें जोड़ा जार रुपे इन चीजों को exactly हमको clear समझना चाहिए और नहीं confuse नहीं होना है बिल्कुल भी कि जो अमांटा वो लेते हो लोन पर वो मूलधन है इस पर आपको पांस साल का आप पांस साल के लेते हो यह टी है आर है दस परसेंट जिस पर ब्याज लिया जा रहा है और पांस साल बाद हर साल दस परसेंट दस परसेंट दस परसेंट दोगे तो पांस हजार का दस परसेंट किता होता है ہpt isao पाँसो रुपे तो एक सार पांसो रुपे लग रा है ब्यास तो पांस हाँ लगेगा पचीस सो तो पचीस सो रुपे इस पर ब्यास लग गगा है जो तो क्या कभी मुल धन change होता है कि नहीं मूलधन पांच हजार ही रहेगा पहले भी और बाद में भी तो बाद में change क्या होता है वो ब्याज add हो जाता है मूलधन में जतने समय के लिए आप loan लेते हो जिस rate पर भी लेते हो तो यहां पर वो जब ब्याज जोड़ देते हो तो उसको मिश्रधन कहते हैं तो यहीं यहां पर लिखा हुआ है कि देख साधरन मिश्रधन इकोल टू मूलधन जिसको कहते हैं पी और इंटरेस्ट ब्याज जतना आपने लिया है पहले पसवाण जाए उन्याई आ हैं आपको और साधरन ब्याज मालो निकालना है आपको तब क्या कर द ब्रिंस्पल क्या होता रेट क्या है टाइम क्या है यह एग्जेक्टली हमको क्लियर रखना है तो अब देखो हमने आपको सिंपल इंट्रेस्ट का फॉर्मुला क्या बताया पी आरटी डिवाइड वाइड हैंडरेत को याद रखना है तो यहाँ पे जाम साधन मिश्णधन का है ब्याज लेकिन हम को पता है का आई का हमने क्या रखा था एसाई का फॉर्मूला क्या रखा था पी आरटी डिवाइड वा हंड्रेट तो इसको इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता है अमाउंट को जहां पर हम एक क्वल्ट क्या कर देंगे पी कॉमल ले लेंगे तो बचा और इसको जरूल लीक्स फॉर्मूले के पे जरूत नहीं जैसे मैंने आपको अभी बताया कि आपने पांच हजार रुपे का लोन लिया तो मैंने बुला कि पांच साल के लिया तो यह क्या होगे आपना टी हो गया और जो ब्यास दर है वो है 10% यह होगया आपका आर तो यह साधारन बयाज होता है वह साल बराबर रहता है साधारन बयाज चकशन कीए साधारन बयाज जो है वह बिलकुल fix रहता है इसको flat rate कहते हैं अगर आप bank मेंIVE लोन लने जाओगे तो वह भी बूलता है कि bank लोन मिलता है 6% flat rate मतलब जब तक आप लोन चुका होगे same amount of ru Das आपको हर किस्ट पे देना पड़ेगा तो सपोज जैसे कि ये 5000 कबोल दिया कि 10% ब्याज लगेगा किती साल के लिए पांच साल के लिए और ये ब्याज देना पड़ता है आपको yearly बारसिक रूप से देना पड़ता है ये आप अच्छे से याद रखना है क्या होता है yearly होता है तो अब इसको मैं सीधा निकाल वो बिना calculate किया तो क्या साल लेकिना पड़ेगा सबसे पहले निकाल लो कि 5000 का 10% क्या होता तो वो कित्ता होता है 500 रुपे प्रती वर्ष ये ब्याज देना पड़ेगा प्रती वर्ष अब कित्ती साल के लिए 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 पांस साल के लिए तो भई पांस साल तक हमको जो है 500-500 रुपे जो है ब्याज देना पड़ेगा तो पांस साल का टोटल ब्याज कित्ता हो गया 25 सो रुपए, ये हमारा हो गया टोटल ब्याज, आपसे कुछ भी पूछा जाए, आपसे मिश्र धन पूछा है, अमाउंट पूछा है, तो ब्याज ये है, और मुल धन किता था हमारा 5000 रुपए, तो मिश्र धन किता हो गया, 7000 रुपए, अगर आपको कंसेप्ट के लिए रह करता है कि मान लो बोल दिया पांच परसेंट ब्यास दर है तो पांच परसेंट का मतलब यह है कि अगर आप सो रुपे लेते हो तो पांच रुपे आपको देना है कितना देना है सो रुपे पांच रुपे ब्यास देना है अगर आप सो रुपे लेते हो तो इसको हम ऐसे भी वन बाइट वेंटी यह भी लिख सकते हैं कि हम बिल्कुल लग सकते हैं तो यहां वन बाइट वेंटी के मतलब क्या है कि अगर मैंने बीस रोपे का मूल धन लिया है तो एक रोपे जो है क्या है मुझे ब्याज देना पड़ रहा है प्रती वर्ष क्या देना पड़ रहा है प गरेट बीट बीस परसेंट दिया हुआ है तो बीस परसेंट का मतलब क्या है? 20 बटा 100, मतलब अधि 100 मोलधन है, तो 20 क्या है उस पर? 20 बटा 5, यदि 5 मोलधन लग रहा है हमारा यूदि प्रिंसपल है, यह क्या है हमारा? interest है पासमझा है आपको तो ये अभी हम ratio को use करेंगी या दिए अगर ये आपको समझे में आ गया तो बहुत सारे question बहुत तुरंत आप exactly सीधा answer तक पहुंच जाओगी इस चीज़ को समझना आप दियान से तो पांच मूल धन पर एक बयाज देना पड़ रहा है किती साल के लिए एक साल के लिए लेकिन question में क्या दिया हुआ है पांच साल का बयाज कित्ता हो जाएगा जब एक साल के एक तो पांच जाएगा पांच यह क्वा यहां पर अमाउंट और principle का ratio क्या आ गिया दो बटा एक मतलब अगर आपको प्रिंसिपल दिया है तो अफिधा मिश्धन को क्या कर दोगे डबल कर दोगी इस तरीके से जो रेशो होते हैं ये समझने में हेल्प करते हैं और कॉश्टन को डारेक्ट सॉल्व करने में आपकी बहुत मदद करेंगे अमाउंट आप मैंने आपको बता दी है प्रिंसिपल प्लस क्या होता है सिंपल इंट्रेस्ट और अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशो जो है इसको महिंदी में कहेंगे मिश्र धन और मूल धन का रेशो ये भी जो है समझने में बहुत हेल्प करेगा हमारी इस ताइप के कॉ साही तरीके से समझ गया हुए यह basics थे कुछ इस topic से related हम questions करेंगे और उन सारे concept को apply करेंगे और देखते हैं कि आप कोई समझ में बात आई की नहीं आई यह question है तो इसको हम को दोनों तरीके से करना है पहला तरीका क्या है हम formula से करेंगे तो for example आपको mains वाले questions में solve करने के लिए आता है तो वहां हमको detail में solve करना पड़ेगा तो पहले हम formula लगाएंगे तो इस question में देखो interest देखो सबसे पहले कितना दिया हुआ है 25% दिया हुआ है ठीकि ना time कितना दिया हुआ है पांच साल दिया हुआ है उसके बाद amount दिया हुआ है कितना 45,000 और पूछा क्या है पी पूछा गया है आपसे क्या पूछा गया है पी पूछा गया है आपसे तो पहुत simple question है भाई इसमें तो कुछ दिक्कत ही नहीं है हम उने formula लगा देंगे अभी हमने formula पढ़ा था कौन सा वाला ए वाला a क्या होता है यह होता है हमारा p plus interest p को हम p रहने देंगे interest को हमने formula क्या पढ़ा था p r t divide by 100 पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था 2 प्लस r कित्ता दिया हुआ है r कित्ता rate दिया हुआ है 25 ठीक ना t कित्ता दिया हुआ हुआ है 5 नीचे घ्या है हमारा 102 ठीक न तो टूटल कित्ता हो गया यह हो गया p अंदर देखो 1 plus 125 डिवाइट बाइट वाइट हो जाएगा यह हो जाएगा आपको 225 डिवाइड by 100 इसको 25 से डिवाइड कर दो तो या कित्ता आ गया 9 बटा 4 ठीकि ना 9 बटा 4 तो अब हमारा कॉस्चन क्या हो गया 45,000 एक्वल टू 9 बटा 4P तो यहां से पी कित्ता आ गया आपको इसको आप क्रोस कर दो कित्ता आ गया नो हजार सॉरी पांच हजार इंटू चार दीस हजार यह आपका अंसर आ गया पी तो निकालना था अपन को यह सा सॉल्व करना पड़ेगा आपको अगर मेंस के लिए सॉल्व कर रहे हो लेकिन सब्सक्राइब कि यह कॉस्टन जो है सी सेट में हुआ है या आप किसी भी एक्जाम माया हुआ है आपको डारेक्ट आंसर निकालना है क्या निकालना है आपको डारेक्ट आपको अंसर निकालना है आपको सॉल्व करने की जुरूत बिल्कुल नहीं है तो अब हम उसको कैसे करेंगे अगर इस टाइप कोस्टर वैसे आ जाता है तो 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 उ ये सब चीजे तो हमको दी हुई है दी हुई है तो देखो रेट क्या दिया हुआ रेड़ मनता है ध्यन समय रेड़ दिया हुआ पच्चेस परसेंट का मतलब कहा है 25 व bellaso मतलब एक वट चार मतलब अगर principle चार है तो interest किता है एक अगर principal चार है तो interest किता है एक लेकिन यहां पर किता दिया हुआ है पांच साल के लिए दिया हुआ है तो एक साल का interest एक है तो पांच साल का किता हो जाएगा पांच किता interest हो जाएगा पांच और नीचे तो चार दिये हुआ है principal हम को लेकिन अब यह आया है आपका इंच्रिस्ट तो मैं बोलू आपको आपको आमांट निकालना है तो आमांट कत्ता हो जाएगा. इंच्रिस्ट प्लस मिश्पल तो א। पांच Zach को तो क्या हो जाएगा. उध प्रिंसिपल रहे हैं चारी नौँबटा चार आ गया यह है अमांट और प्रिंसिपल का रेश्यू यह नौटा चार आ आपको दिया हुआ है किता 55,000 और इसको डिवाइड कर तो नौबटा 4P अगर आपको याद हो तो यही इस फॉर्मुला सेम आंसर हमारा इसके पहले भी आया था हमने फॉर्मुला लगाया था या देना आपको एक सो पत्चीज प्लस बन ते दो सो पत्चीज वटा सौ हो गया था उसको डवाइड किया तो नौवटा चार ही आया तो यहां भी देखो फिदे नौवटे चार तक हम आ चुके हैं नौवटे चार तक यह पांच सब्सक्राइब पांच प्यार प्याद हम गोड़ा यहां किया था अंतर बस यह सफ्याइड कर सकते हो यह फरमुले से करना है तो आपको एस तरीके से आपको करना पड़ेगा ब्स दूसरा कौश्चन देखते हैं इसको भी आपको जो है सिधा करके देखे या फॉर्मूला लगा की यहां पूछा गया आपको मूल्धन पूछा है पी ही पूछा हुआ है और आपको जो है मूल्धन निकालना है तो कॉस्टन लगाएंगे हम सिधा फॉर्मूला लगाएंगे अपना लगावा फॉर्मूला क् हमको पता है कि simple interest बगएर और होता है P R T divide by hundred P हमको निकालना है तो P equal to हम क्या लग सकते हैं SI into hundred divide by RT SI हमको simple interest दिया हुआ है क्या simplest हम तो दिया हुआ है आर्ड दिसमलो तीन तीन परसंट दिया हुआ है यह सही किया ना हमने है क्या नकालना है हमको प्रिंस्पली तो नकालना है हमको simple इंट्रेस्ट जो है वो दिया हुआ है हου को इंट्रेस्ट कितना दिया हुआ है सिंपल इंट्रेस्ट हमको दिया हुआ है सिंपल इंट्रेस्ट ब्याज कितने दिया हुआ है पंदरा सो रुपे दिया हुआ है सो नीचे आर आर की वेली कितनी दी हुई है रेट क्या दी हुई है आर दसमला तीन तीन परसेंट इंटू टाइम क्या दिया हुआ है पॉंच साल अब देखो कुछ basics आपको पता होने चाहिए यह मैंने पिछली class में भी बताया था कि कुछ ratio वाली चीज़ें आप याद रखना जो 8.33 होता है 8.33% होता है इसको जो है divide by 100 का मतलब पता है क्या होता है इसका मतलब भी होता है 1.12 एक बटे 12 को हम इस तरीके से लिखते हैं तो अगर आपको यह मालूम है तो यह क्लिकुलेशन आसान हो जाएगा अगर आप ऐसे करोगे तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्लिकुलेशन ना तो अब हमको कहा निकालना है पी निकालना है तो 1500 इन्टू 100 नीची आ हो गया आपका एक बटे 12 मतलब 12 उपर चला गया इन्टू 5 इसको आप सॉल्व कर लो आगे कित्ता हो गया यह हो गया आपका 300 ठीके ना तो यह मंटिप्लाई करके कित्ता हो गया 12 36 36 रुपए आपका अंसर आ गया तो यह सिंपल कॉस्टेंस है जो आपको फीदे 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 फार्मूले से हो जाएंगे बस सही लगाते जाना अब यह एट पॉंट थी रखोगे तो कल्कुलेशन मुस्किल हो जाएगा थोड़ा ठीके ना तो यह बेसिक्स पता होना जी है जिसे एक बटे बारा को हम एट पॉंट थी लिखते हैं तो एक बड़े बारा मैंने किया तो श्वीदा आंसर श्वीदा आपका आंसर होगा तो इस तरीके से जो है आप मूलधन के इन कॉस्टेंस का निकाल सकते हो यह फार्मूला आप दो तीन अच्छे से याद रखना एक तो एक प्रिं कॉशन्स भी आ जाते हैं अब देखो कुछ गुणा वालों का जो बेसिक समझे लो पहले आपकी मैंने आपको क्या बताया था कि यह वराबर क्या होता है पी कॉमल लिया था हमने आर टी यह पड़ा था हमने पड़ा था हमने पड़ा गी नहीं पड़ा था अब प्रिंसिप है आपने लिए लोन लिया आप मालों 15% रेक पर तो बहो 15 गुना हो जाता है तो कितना गुना हो रहा है एंप्र गदा ऑगा सकते हैं रख सकते हैं क्या थो में उपर क्सको वा Penny निकल गया को नया फामुला ये निकल के आ रहा है कि ये हो गया आपका क्या हो गया आपको ये हो गया आपका P कॉमा ले लो आप तो N-1P हो गया एक्वल टू 1 प्लस RT डिवाइड बाई 100 बाई समझाए आपको ये जो है ये बहुत महत्पूं हो जाता है चीजों को समझना यहाँ पर कि ये क्या हो रहा था ये वन डिवाइड बाई RT बाई 100 हो जाता है तो यहाँ P जो है ये N-1 गुना हम यहाँ रखेंगे और फामुले में रखेंगे तो सीधा हमारा आणसर आएगा इस चीज को जो है बहुत ध्यान से रख़ए समझना आप कि ये जो है इस तरी के कॉस्टिंस भ देखो ऐसा भी लिख सकते हैं अब ही हम N-P बराबर क्या लिख रहे थें P पलस P RT डवाइड बाई 100 यही तो लिखा था हमने यहाँ पर इसका मतलब क्या था यही तो था इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं N-P-P equal to P RT डवाइड बाई 100 लिख सकते हैं हाँ यहाँ से P common ले रखना है सारे गुनावाले जो कॉश्टन्स होंगे इस तरी इस प्रकार से आपके सॉल्व हो जाएंगे यह हमको अच्छे से याद रखना है यह मैं निकाल के बताया अब आपको निकालने के रोगत नहीं समझानी के लिए बताया है अब यह फॉर्मूले को हम सीधे के सीधे लोग करेंगे और फीदा का फीदा जो है आपका आंसर जो है इससे ही आ जाएगा अगर आपको यह बेसिक्स पता है तो यह कॉश्टन सीधे के सीधे हो जाएंगे अब देखो ध्यान से अब यह कॉश्टन फटा फट हो जाएगा बिलकुल दिक्कत की बात नहीं है लग मु value से मतलब नहीं है हमें केबल गुणा वाली value देखना है और R और T में कोई एक दिया होगा और दूसरा पूछा होगा जैसे कि यहां क्या बोल रहा है एक धन्रासी निश्चित ब्याजदर से तो यहां पर rate दिया हूँ सॉरी ब्याजदर से 20 समय के लिए 20 वर्साओं के लिए दी जाती है तो T 20 दिया हूँ है N वराबर दिया हूँ है क्या 6 आप से पूछा क्या है आप से आई पूछा है आप सॉरी आप से आर पूछा है rate पूछी है ब्याजदर पूछा है rate निकालना है अपनको तो N-1 तो N दिया हूँ है 6 तो N-1 direct solve करो आप कित्ता होगे आप 5 आर की वैल्यू हमको निकालना है टी केत्ता दिया हुआ है बीस और यहां होता है 100 बास्मज़ में आई किस तो यह आप काड़ दो आप यह चार बार कड़ गया यह आर बराबर आगया आपका 25% क्या आपको बास्मज़ में आई क्या इसमें हमको के जरूरत ही नहीं यदि यह आपको समझ में आ गया है तो इस ताइब कॉश्चन सीधे सॉल्व हो जाएंगे यह दूसरे टाइब कॉश्चन भी बहुत ज्यादा आते हैं अब यह कॉश्चन आपको करना है बिल्कुल आसानी से बहुत आसान कॉश्चन है इसी कंसेफ्स हम सम आससा से यहाँ अर दिया हुआ है 12% ब्यार से अपने का चार गोना हो जाती एंग वराबर किता हुए चार तो बस एन बराबर चार है तो एन माइनस वन किता हो गया तीन एक्वल टू आर दिया है हमको बारा टी पूछा है और यह हो गया आपका हंड़ेट तो टी की वैल्यू किती नकालेगी थ्री इन्टू हंड़ेट डवाइट बाय बारा यह चार बार कट गया टी बराबर आ गया जा फिर यह और नेस्ट कॉस्टन ट्राइ करके देखे लिए इस टाइप यह कॉस्टन भी आसानी से बन जाते हैं एक धनरासी पांच वरसों में पांच गुना हो जाती है तो टी दिया हुआ है कितना पांच साल टी और कितने गुना हो जाती एन बराबर हो जाती है पांच स one नकाल लेंगे बासवन में यहाँ आए आपको क्योंकि यहां पर relation क्या आ रहा है देखो n minus one equal to r t divided by 100 आपसे n minus one आप नकाल लोगे यहां असानी से तो जो value आएगी उस value का और t का क्या relation x दिया नहीं तो r हो गया constant तो वो जो value है हमारा n minus one है इस directly proportion to क्या होगया हमारा t मतल़ सीथा-फीधा र pourtant पहले तो n minus in नकाल लेंगे तो n minus one किता आ गिया चार यहां n minus बन किता आ गिया आठ तो देखो जब n minus one चार है तो यहां 8 हो रहा है तो यहां 5 है तो यहां कित्ता हो जाएगा दस हो जाएगा बस सीधे फीधे बात है कितना समय लगेगा दस साल बस आपका अंसार आगए इस तरीके से आप इस प्रकार के कॉस्टन्स कर सकते हो simple interest comparatively बहुत आसान होता है आपको सीधे सीधे formula लगाने आने चाहिए ध्यान रखना कई बार formula की भी जरुद नहीं होती है साधारन ब्याज में क्योंकि मैंने आपको बताया कि हर साल साधारन ब्याज जो होता है यह constant होता है fix होता है वो वाला example जो मैंने आपको बताया बिल्कुल अच्छे विद्धान रखना कि suppose आपने एक हजार रुपे का लोन लिया है पांच साल के लिए और ब्याज दर suppose दस परसेंट है तो आप दस परसेंट इसका एक हजार का कित्ता होगा 100 तो यह 100 है प्रती वर्स का ब्याज है प्रती वर्स का इंट्रेस्ट है आपका प्रती वर्स का ब्याज है जितने भी साल के लिए होगा उसमें जोड़ते जाओ चाए पांस साल हो चाए दस साल हो चाए बीस साल हो एक साल का सो है तो पांस साल का हो गया पांस सो यह हो गया ब्याज कुल अमाउंट था एक हजार इन नों को जोड़ दो तो आपका अमाउंट आ गया एक हजार प्लस पांस सो एक पर तू पंद करके दौनों प्राइब प्रकॉश्चन्स आप पर बन जाएंगे तो अगर आपको यह हैं फुल रहा हो तो सब्सक्राइब दिरू करें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग और बेस्ट फेश एक्जाम्स